मुख्यमंत्री जी नमस्कार। सबसे पहले तो ये ये जो लॉकडाउन का जो कोरोना का जो मैटर है, मैं पूरी तरह नियम से आया हूँ, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रखा हूँ, ठीक है, कोई प्रोटेस्ट नहीं हो रहा है, ठीक है, और कहीं भी बीपीएससी का कोई घेराव मैं नहीं कर रहा हूँ, किसी भी टाइप का मैं कुछ भी एक्टिविटी नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं आपसे एक बात पूछ रहा हूँ, आप याद है आप जब जब इलेक्शन होता है, जब जब इलेक्शन होता है तो आप जितने भी जो पीपल ऑफ बिहार होते हैं उनको आप बोलते हो कि मैं इस बार केंद्र से बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलाऊंगा, ठीक है। जनता क्या हो जाती है, बहुत खुश हो, होती है और होना भी चाहिए, अच्छी बात है कि आप बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देंगे तो ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है। लेकिन एक साल बीतता है, दो साल होता है, तीन साल होता है, चार साल होता है, पाँच साल होता है, लेकिन आपको केंद्र से बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिलता है। कैसा लगता है आपको? फिर अगली बार जब इलेक्शन होता है तो आप फिर से यही बोलते हो कि मैं बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलाऊंगा, ठीक है, फिर से आपको कुछ नहीं मिलता है। समझ, कभी समझते हैं कि हमारे जो स्टूडेंट हैं वो अपने पेरेंट्स को बोलते हैं, मम्मी इस साल रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है, पापा इस साल रिजल्ट आ जाएगा। पटना में रह के स्टूडेंट लोग हर मंथ में 6000 7000 कम से कम मंगाते हैं। अब तो ऐसा हो गया है कि बच्चे लोग होम ट्यूशन कराना स्टार्ट कर दिए हैं, पढ़ाने लग गए हैं, पार्ट टाइम जॉब करने लग गए हैं पटना में एग्जिस्ट रहने के लिए, पटना में रहने के लिए, क्योंकि घर से पैसा मिलना बंद हो गया है। आप कभी समझते हो उनका उनका घर से कॉल आता है तो उन लोग वो लोग यही बोलते हैं कि पापा बस ये इस साल रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। श्याम सर से कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाता है तो उनको थोड़ा सा कॉन्फिडेंट हो जाता है कि नहीं जनवरी में तो रिजल्ट आ जाएगा, श्याम सर बोल रहे हैं जनवरी में रिजल्ट आ जाएगा, बिकॉज कि मुझे भी वैसा इन्फॉर्मेशन मिलता है, ठीक है, और वो मैं इन्फॉर्मेशन मैं सबको शेयर करता हूँ, ठीक है। लेकिन रिजल्ट नहीं आता है। अगले महीना में फिर से उसके पापा जी का कॉल आता है, क्या हुआ रिजल्ट का, तो बोल रहा है कि अगले महीने में रिजल्ट आ जाएगा, मतलब अब जून में आ जाएगा इस बार। तो जिस तरह से आपको लगता है, बुरा लगता अगर होगा कि आपको बिहार को विशेष राज्य का दर्जा आप नहीं दिला पाते हो, वैसा ही तो पेरेंट्स को, बच्चों को लगता होगा कि मेरा बच्चा क्या करेगा, और बच्चा सोच सोचता है कि हम अपने पेरेंट्स को क्या जवाब दें। मैं आपसे एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूँ, क्या मैं बिहार के वर्तमान मुख्यमंत्री से उम्मीद रखूं कि बीपीएससी का रिजल्ट आ जाएगा, या फिर बिहार के भावी मुख्यमंत्री से उम्मीद रखूं कि वो जब आएंगे तो बिहार को विशेष राज्य का दर्जा भी दिलाएंगे और बीपीएससी का मेंस का रिजल्ट भी आएगा? आपको लगता है मुख्यमंत्री जी जब आपका लास्ट टाइम जब इलेक्शन हुआ था, उसके इलेक्शन के जस्ट एक साल बाद ये बीपीएससी का वैकेंसी आया था, ठीक है। और वैकेंसी आया, उसके बाद दो साल बाद तो इसका प्रीलिम्स का रिजल्ट आया, ठीक है। मतलब ये, और अभी तक तीन साल हो गए, तीन साल से ज़्यादा हो गए, लगभग साढ़े तीन साल हो गए, और अभी तक मेंस का रिजल्ट नहीं आया। क्यों बिहार को बदनाम करा रहे हैं? आपके आपके आसपास भी बहुत सारे राज्य हैं, ठीक है, वहाँ भी स्टेट कमीशन होते हैं, वहाँ भी एग्ज़ाम होते हैं, कहाँ कहीं ऐसा होता है कि आपको पाँच साल छः साल लगता है? आप बताइए, आपको लगता नहीं है कि मतलब इंसानियत नाम की कभी कोई चीज़ होती है? बच्चों को क्या शौक लगा है बीपीएससी को घेराव करें, आपके आवास का घेराव करें? उनको क्या शौक लगी है कि वो प्रोटेस्ट करें? क्या उनको लग, उनको ज़रूरत ऐसी है कि जो स्टूडेंट पढ़ने वाले हैं वो स्टूडेंट बीस बीस रुपया, पच्चीस रुपया, पचास सौ रुपया इकट्ठा करके प्रोटेस्ट के लिए बैनर बनवाते हैं? उनको क्या शौक लगी है, ज़रा बताइए। अगर आप सिंपल सा समझिए, आप अगर एक बिहार के एक नॉर्मल पीपल होते हैं, यदि आप बिहार के एक नॉर्मल पीपल होते हो और आपका बच्चा इसी तरह से आपको कॉल करके बोलता, पापा इस साल रिजल्ट आ जाएगा, अगले महीने रिजल्ट आ जाएगा, अगले महीने रिजल्ट आ जाएगा, तो फिर कैसा लगेगा? मुझे नहीं लगता है। एक छोटा सा, एक छोटा सा केस है, एक छोटा सा केस है और आप चाहेंगे तो रिजल्ट नहीं आ जाएगा। एक सिंपल सा केस है, उस सिंपल सो सिंपल से केस में कभी ये तारीख, आप मूवी भी नहीं सुनते हो, मूवी में तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख नहीं, ये सनी देओल बोलता है तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। आपको नहीं लगता है कि वही चीज़ यहाँ पे हो रहा है? और एक्चुअली होता ही वही है, मूवी वाले, मूवी वाले वही तो बनाते हैं जो होता है एक्चुअल में। तो आप या तो आप मूवी को कॉपी करवा रहे हैं, या तो लेसन, या तो मूवी वाले हम लोग को कॉपी करके मूवी बनाते हैं। सो प्लीज़ मुख्यमंत्री जी, आप चाहेंगे, आप चाहेंगे तो रिजल्ट आ जाएगा। ये आठ हज़ार दस हज़ार स्टूडेंट लोग जो पटना में उन लोगों को रहना मुश्किल हो गया है, आप, आप उनका रिजल्ट निकलवाइए, ठीक है। बहुत बहुत ऐसा बहुत बड़ा वर्क नहीं है, कॉपी चेक हो चुका है, सब कुछ हो चुका है। एक दो चार स्टूडेंट के चक्कर में जो इतने सारे जो majority of number of student है उनको क्यों कर रखे हैं ऐसा? कोई स्टूडेंट कभी लगता है कि स्टूडेंट ऐसा होता है, एक स्टूडेंट का मुझे कॉल आया, वो मुझे बोला कि सर वैकेंसी आई थी, वैकेंसी आई थी तो उस समय प्राइवेट में जॉब करता था वो, ठीक है, प्राइवेट में जॉब करता था, उस समय उसकी शादी हुई, उस साल उसकी शादी भी हुई, ठीक है। अब बताइए उसका बच्चा जो है अब वो प्रीलिम्स में, मतलब सॉरी, जो प्ले स्कूल होता है वो प्ले स्कूल में जाने के लायक हो गया है और उनका अभी तक रिजल्ट नहीं आया है। क्या लग, उनको क्या लगता है वो टेंथ क्लास में चले जाएंगे तब उनका रिजल्ट आएगा क्या?
तो प्लीज़ ये इन सबसे, इन्हीं सब चीज़ से हमारा बिहार क्या होता है, बदनाम होता है। क्यों नहीं? अगर आप चाह जाएंगे तो बहुत सारे साउथ इंडियन के मूवी हैं जहाँ पे मुख्यमंत्री ना बहुत बेहतरीन मूवी में मुख्यमंत्री बहुत बेहतरीन होते हैं। आप एक बार वो सब मूवी देखिए और उसको लेके आइए अपने साथ और ले उसको ज़रा अपने जीवन में उतारिए, देखिए कि मतलब कितना अच्छा होगा। ये आपके लिए बेनिफिशियल होगा। आपके पास पावर है, आप अथॉरिटी में हैं, आप चाहेंगे दो दिन के अंदर रिजल्ट आ जाएगा। ऐसा क्यों होता है कि बीपीएससी के बीपीएससी और कोर्ट का मैटर है? मैं नहीं समझता हूँ कि ये बीपीएससी और कोई कोर्ट का मैटर है, ठीक है। कोर्ट का मैटर हो, कोर्ट कोई भी मैटर हो, उसको सॉर्ट आउट किया जा सकता है। बोलेंगे आपको लगेगा कि ये लॉकडाउन है, लॉकडाउन में जरा बताइए ऐसा कौन सा डिपार्टमेंट है जिसका काम नहीं चल रहा है? आपका एविएशन सेक्शन स्टार्ट हो चुका है, एविएशन जो हवाई जहाज़ है वो स्टार्ट हो चुका है, रेलवे सेक्शन वो स्टार्ट हो चुका है, पोस्ट ऑफिस वो स्टार्ट हो चुका है, हर कुछ तो स्टार्ट हो चुका है। कोर्ट तो हमेशा ओपन है। तो एक छोटा सा केस को डिक्लेयर करने में कौन सी बड़ी बात है? अब यही चीज़ पे बच्चे प्रोटेस्ट करेंगे, प्रोटेस्ट करेंगे तो आप लाठी चार्ज करोगे, ठीक है, लाठी चार्ज करोगे, कोई जेल जाएगा तो कुछ ये होगा, कोई ये होगा। आपको नहीं लगता है कि बदनामी इससे हमारे बिहार राज्य की होती है? सो प्लीज़ मुख्यमंत्री जी, आपसे निवेदन है कि एक हफ्ते के अंदर आप चाहेंगे, मुझे आप पे पूरा विश्वास है, आप चाहेंगे रिजल्ट आ जाएगा। क्लियर?